देश विदेश की लोक कथाएँ।
कश्मीर की लोककथा
भोलानाथ की चालाकी।
वाचक स्वर तूलिका बाजपेई।
कश्मीर में एक गाँव था। चिनार के लंबे लंबे वृक्षों और मनमोहक झरनों के कारण उसकी खूबसूरती और भी बढ़ गई थी। उसी गाँव में रहता था भोलानाथ। नाम तो भोलानाथ था, किंतु वो था बड़ा चतुर। वो दिन रात गाँव वालों को ठगने की योजनाएँ बनाता रहता था। गाँव वालों ने मिलकर एक सभा बुलाई। कई बुज़ुर्ग अपनी अपनी कांगड़ियाँ लिए हुए पहुँच गए। समावार, जो कि एक केतली नुमा बर्तन होता है, जिसमें कोयले सुलगाकर चाय बनती है, में गरम गरम चाय तैयार थी। मुखिया ने सबको चेतावनी दे दी कि वे गलती से भी भोलानाथ की चिकनी चुपड़ी बातों में ना आ जाए। गाँव वालों ने प्यालों में चाय सुड़की और लौट गए। इधर भोलानाथ के मन में नई खुराफात तैयार थी। वह सूफिया के घर जाकर बोला, बहन, मेरी रिश्ते की आपा आई हैं, पर सर्दी के मारे उनका बुरा हाल है। यदि ऐतराज ना हो तो अपना फिरन दे दो, जल्दी ही लौटा दूँगा। सूफिया ने एक दो पल सोचा और फिरन दे दिया। भोलानाथ ने इसी तरह बहाने से दो तीन घरों से फिरन मांग लिए। चार पाँच दिन बाद वह सूफिया के घर पहुँचा और एक की बजाय दो फिरन लौट आए। सूफिया बोली, भाई भोलानाथ, यह छोटा फिरन तो मेरा नहीं है। बहन, तुम्हारे फिरन ने रात ही से पैदा किया है, यह इसका बच्चा है, तुम रख लो। सोफिया भला क्यों मना करती? उसने दोनों फिरन रख लिए। इसी तरह भोलानाथ ने जिस जिस से फिरन मांगे थे सबको दो दो लौटाए। सबने सोचा कि भोलानाथ का दिमाग फिर गया है, फिर भी मुफ़्त का माल क्यों लौटाया जाए। थोड़े दिनों बाद भोलानाथ ने एक और चाल चली। वो गाँव वालों से जाकर बोला, कुछ विदेशी पर्यटकों को पश्मीने की शॉलों के नमूने दिखाने हैं, अपनी सभी शॉलें दे दो। गाँव वालों ने सोचा कि दोबारा दो दो शॉलें वापस करेगा। सबने हंसकर पश्मीने की शॉलें उसे सौंप दी। कई महीने बीत गए, भोलानाथ ने शॉल नहीं लौटाई। गाँव वाले एकत्र हुए और भोलानाथ के घर जा पहुँचे। वह ज़मीन पर गिरकर रोने लगा। सबने पुचकार कर अपने सामान के बारे में पूछा तो बोला, क्या बताऊँ जी, सबकी शॉलों ने इस बार दो दो छोटी शॉलें पैदा की थी। सुनते ही गाँव वाले मन ही मन खुश हो गए। भोलानाथ ने बात आगे बढ़ाई, पर क्या करूँ, वे सब शॉलें कल रात अपने बच्चों को लेकर भाग गई। क्या? गाँव वालों के मुँह खुले के खुले रह गए। जी हाँ, मैं सच कहता हूँ, भोला ने आँसू पोंछते हुए कहा। मामला गाँव के बुज़ुर्गों तक जा पहुँचा। उन्होंने भोला को बुलाकर पूछा तो वह शरारती स्वर में बोला, शौले तो घर छोड़कर भाग गईं।
भला शौलें भी कभी चलती हैं? बुज़ुर्गों ने पूछा। जी हाँ, बेशक चलती हैं। यदि वो बच्चे पैदा कर सकती हैं तो चल भी सकती हैं। सूफिया ने गुस्से से कहा, भला शॉल के भी बच्चे पैदा होते हैं? हाँ होते हैं, जैसे फिरन के पैदा हुए थे, तुमने ही तो रखे थे। भोलानाथ के जवाब ने सबको निरुत्तर कर दिया। उसने एक बार फिर सबको ठग लिया था। बच्चों, चतुर बनना, लेकिन भोलानाथ जैसा नहीं।
अभी आपने सुनी कश्मीर की लोक कथा।
भोलानाथ की चालाकी।
वाचक स्वर तूलिका बाजपेई। ऑडियो प्रस्तुति।
रेडियो अर्पा।